दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। साहित्य की एक झलक जो इस समय सीरीज चल रही है, साहित्य की एक झलक, कल साहित्य की एक झलक भाग दस आप लोगों ने देखा। साहित्य की एक झलक नाम जान लीजिए, साहित्य की एक झलक नाम से ये सीरीज चल रही है और सीरीज का आज ग्यारहवां पार्ट है। कल दसवां पार्ट आप लोगों ने देखा था। प्रश्न कैसे लगे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जो भी नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी वीडियो पब्लिश किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। और यदि आपको पीडीएफ भी चाहिए, साहित्य की एक झलक की अगर पीडीएफ चाहिए तो हमारे नंबर पर व्हाट्सएप करके, फ़ोन करके आप जानकारी ले सकते हैं एडमिशन के बारे में भी, और पीडीएफ आपको फ्री मिल जाएगा। साहित्य की एक झलक का पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे इस नंबर पर, इस नंबर पर आप साहित्य की एक झलक लिखकर व्हाट्सएप करें तो आपको साहित्य की एक झलक की पीडीएफ मिल जाएगी, जिसके लिए कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। लेकिन साहित्य की एक झलक लिखकर आप ज़रूर भेजें इस पीडीएफ को पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इन प्रश्नों को। भारतेंदु हरिश्चंद्र का पहला मौलिक प्रहसन वैदिक हिंसा हिंसा न भवति सन 1873 में प्रकाशित हुआ था। आज से लगभग 80 वर्ष पूर्व कथन किसका है? मैनेजर पांडे, रामस्वरूप चतुर्वेदी, रामदरस मिश्र, शिवदान सिंह चौहान। आपका उत्तर हो जाएगा डी, शिवदान सिंह चौहान। शिवदान सिंह चौहान की किताब अगर आपने पढ़ा होगा हिंदी साहित्य के 80 वर्ष, तो उसमें आपको यह कथन मिलेगा जिसमें उन्होंने कहा है कि वैदिक हिंसा हिंसा न भवति सन 1873 में प्रकाशित हुआ था, आज से लगभग 80 वर्ष पूर्व। ये शिवदान सिंह चौहान ने कहा है। अगला प्रश्न देखें, हिंदी भाषा समूह की एक या चार पांच भाषाओं का साहित्य चाहे हजार, बारह सौ या आठ सौ वर्ष पुराना हो, लेकिन हिंदी साहित्य अभी लगभग अस्सी सौ वर्ष पुराना ही है। कथन किसका है? तो यह भी शिवदान सिंह चौहान का है। शिवदान सिंह चौहान हिंदी साहित्य के 80 वर्ष में उन्होंने कहा है। अगला प्रश्न देखें, भाषाओं का कोई धर्म नहीं होता। उर्दू मुसलमानों की और हिंदी हिंदुओं की भाषाएं या खड़ी बोली की साहित्यिक शैलियां नहीं हैं। कथन किसका है? तो यहाँ पर भी आपका उत्तर हो जाएगा डी, शिवदान सिंह चौहान। हिंदी साहित्य के 80 वर्ष में उन्होंने कहा है।
हिंदू पूजे देहरा, मुसलमान मसीत, नामा कोई सेविया, जहाँ देहरा न मसीत। ये पंक्ति किसकी है? कई लोग इसे अगर नहीं पढ़े होंगे, नहीं जानते होंगे तो कबीर दास लगाएँगे, लेकिन सही उत्तर होगा ए, नामदेव ने कहा है। ध्यान रखना, नामदेव ने कहा, यह नामदेव की पूरी पंक्ति है। हाँ, इससे मिली मिलती जुलती एकदम कबीर की भी पंक्ति है, लेकिन यहाँ पर जो पंक्ति दी गई यह नामदेव की पंक्ति है। अगला प्रश्न देखें। जब यार देखा नयन भर, दिल की गई चिंता उतर, ऐसा नहीं कोई अजब, राखे उसे समझाइए कर। उपरोक्त पंक्ति किसकी है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, अमीर खुसरो की यह पंक्ति है। रानी को बहुत सी वे कली थी, कब सूझती कुछ बुरी भली थी, चुपके चुपके कराहती थी, जीना अपनाना चाहती थी। उपरोक्त पंक्तियां किसकी हैं? प्रश्न संख्या छह, मेरे बताने से पहले आपको पता है या नहीं पता है, जरूर कमेंट करके बताइएगा, क्या आपने इन पंक्तियों को पढ़ा है या नहीं। अब आप कहेंगे कि सर मेरे सिलेबस में नहीं है, फिर मैं क्यों पढ़ूं ऐसे? भाई रानी केतकी की कहानी से अक्सर परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। इंशा अल्लाह खां की जो रचना है रानी केतकी की कहानी, उसी की यह प्रश्न है, उसी का उसी की यह पंक्ति है कि रानी को बहुत सी वे कली थी, कब सूझती कुछ बुरी भली थी, चुपके चुपके कराहती थी, जीना अपनाना चाहती थी। रानी केतकी की कहानी की यह पंक्ति है। निम्न में से किस रचना की भाषा ब्रज मिश्रित खड़ी बोली है? चंद छंद वर्णन की महिमा गंग कवि, गोरा बादल की कथा जटमल कवि, भाषा योग वशिष्ठ रामप्रसाद निरंजनी। विकल्प एक दो दो तीन एक तीन एक दो तीन। तो यहाँ पर आपका उत्तर होगा ए, एक और दो। भाषा योग वशिष्ठ जो रामप्रसाद निरंजनी का है यह शुद्ध खड़ी बोली में है, शुद्ध खड़ी बोली में है, ध्यान रखना। लेकिन मैंने ब्रज भाषा मिश्रित यहाँ पर पूछा है तो पहला और दूसरा होगा, जबकि शुद्ध खड़ी बोली में, शुद्ध मिश्रित नहीं है, ये शुद्ध खड़ी बोली में भाषा योग वशिष्ठ। नूतन चरित्र उपन्यास के उपन्यासकार कौन हैं? रत्नचंद, श्रीनिवास दास, बालकृष्ण भट्ट, देवी प्रसाद शर्मा। अब कई लोग जल्दबाजी में परीक्षा में अगर प्रश्न आता है तो लगा देते हैं बालकृष्ण भट्ट, जबकि बालकृष्ण भट्ट का है नूतन ब्रह्मचारी, नूतन चरित्र है रत्नचंद का। ब्रजनंदन सहाय का उपन्यास कौन सा है? लालचीन, सौंदर्योपासक, राजेंद्र मालती। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, एक दो तीन। ये तीन के तीनों उपन्यास ब्रजनंदन सहाय के हैं।
किसी, किस ऐतिहासिक उपन्यास में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर की गई चढ़ाई का कल्पना मंडित विवरण है? वीरमणि मिश्र बंधु का, लाल चीन ब्रजनंदन सहाय का, बंग विजेता गदाधर सिंह का, चित्तौड़ चातकी रामकृष्ण शर्मा का। तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, वीरमणि जो मिश्र बंधुओं ने लिखा है। कई बार परीक्षा में पूछा जा सकता, पूछा पूछा गया है कि मिश्र बंधु का उपन्यास कौन सा है, तो वीरमणि उपन्यास मिश्र बंधु का है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखें, भगवती प्रसाद वाजपेयी का उपन्यास कौन सा नहीं है? मीठी चुटकी, पत्ता की साधना, प्रेम विवाह, वेश्यापुत्र। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, वेश्यापुत्र। वेश्यापुत्र भगवती प्रसाद वाजपेयी का नहीं है, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आपको यह भी जानना है कि वेश्यापुत्र उपन्यास है किसका अगर भगवती प्रसाद का नहीं है, तो यह ऋषभ चरण जैन का, ऋषभ चरण जैन का है, ध्यान रखिएगा। किस उपन्यास में तारा दलित नारी के विद्रोह की प्रतीक है, जिसने कहा मैंने केवल एक अपराध किया है, वह यही कि प्रेम करते समय साक्ष्य साक्षी इकट्ठा ना किया, पर किया प्रेम ही। कंकाल, तितली, इरावती, इनमें से कोई नहीं। तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, कंकाल उपन्यास। पंचांग दर्शन किसकी रचना है? लल्लू लाल की है, सदा सुखलाल की है, रामप्रसाद निरंजनी की है या मथुरा दास की है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, मथुरा दास। मथुरा दास, पंचांग दर्शन मथुरा दास की रचना है। ईसाइयों द्वारा आगरा में स्थापित स्कूल बुक सोसाइटी से कौन संबंधित है? पंडित रतनलाल, ओंकार भट्ट, प्रियानाथ, बद्रीलाल शर्मा। विकल्प है एक दो तीन, दो तीन चार, एक तीन, एक दो चार, उपरोक्त सभी। तो आपका उत्तर होगा डी, उपरोक्त सभी। पंडित रतनलाल भी हैं, ओंकारनाथ भट्ट हैं, प्रियानाथ हैं, बद्रीलाल शर्मा हैं, ये सभी स्कूल बुक सोसाइटी से संबंधित संबंधित हैं, जो आगरा में स्थापित किया गया था 1833 में। हिंदी का तीसरा पत्र कौन सा है? उदंत मार्तंड। भाई पहला तो आपको पता है, दूसरा आपको पता है, तीसरा कौन सा है? अगर ऐसा प्रश्न कभी पूछा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, बनारस अखबार। सी हो जाएगा बनारस अखबार। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ ऑनलाइन बैच इस समय चल रहा है, चाहे यूपी एच ई के लिए आप ज्वाइन करना चाहें या टीजीटी पीजीटी के लिए या असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, यूजीसी नेट के लिए अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके फ़ीस और सारी जानकारी आप ले सकते हैं। केवल टेस्ट सीरीज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डेली टेस्ट सीरीज चल रही है, आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। साहित्य की एक झलक जो आप देख रहे हैं इस समय वीडियो, अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए, जिसके लिए कोई कॉस्ट नहीं है इस पीडीएफ के लिए, तो हमारे व्हाट्सएप पर इसी नंबर पर आप साहित्य की एक झलक लिख कर भेज दें तो ये पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखें, राजा लक्ष्मण सिंह ने किस भाषा में, किस भाषा से हिंदी को मुक्त करने के लिए अठारह में आगरा में प्रजाहितैषी पत्र निकाला था? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, फारसी भाषा। आपका उत्तर हो जाएगा फारसी भाषा। सत्यामृत प्रवाह किसकी रचना है? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, श्रद्धाराम फिल्लौरी की है सत्यामृत प्रवाह। भारतेंदु और उनके समकालीन लेखक हिंदी और हिंदू जाति के उद्धार के लिए आंदोलन करने वाले देश प्रेमी पत्रकार और प्रचारक ही अधिक थे, कवि और साहित्यकार कम। कथन किसका है? रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामस्वरूप चतुर्वेदी, शिवदान सिंह चौहान। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, शिवदान सिंह चौहान। मुख्यतः इसमें ज़्यादातर जो प्रश्न लिए गए हैं वो आप देख रहे हैं, हिंदी साहित्य के 80 वर्ष शिवदान सिंह चौहान की रचना से लिया गया है। भारत में अब कभी भी अब कभी भी नहीं है, कविता भी नहीं है। कारण यह है कि कविता देश और जाति के स्वाधीनता से संबंध रखती है। कथन किसका है? भारत भारतेंदु बालकृष्ण भट्ट, बालमुकुंद गुप्त, मुक्तिबोध। तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सी, बाल मुकुंद गुप्त ने कहा है। और यह भी जब आप हिंदी साहित्य के 80 वर्ष पढ़े पढ़ेंगे शिवदान सिंह चौहान का, तो आपको बाल मुकुंद गुप्त का यह कथन मिलेगा, जहां पर शिवदान सिंह चौहान ने यह उल्लिखित करते हुए कहा है, बाल मुकुंद गुप्त ने यह पंक्ति कहा है, यह कथन कहा है। खड़ी बोली आंदोलन नामक पुस्तिका किसकी है, जिसे उन्होंने अठारह सौ अठासी ईस्वी में छपवाई थी? तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, अयोध्या प्रसाद खत्री की है। अगला प्रश्न, प्रिय प्रवास के बारे में निम्न कथन किसका है कि इसकी कथा वस्तु एक महाकाव्य क्या अच्छे प्रबंध काव्य के लिए भी अपर्याप्त है, अतः प्रबंध काव्य के सब अवयव इसमें कहाँ आ सकते? तो यह कहा गया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। 21 का उत्तर हो जाएगा आपका सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। किसी किसी पौराणिक या ऐतिहासिक पात्र के परंपरा से प्रतिष्ठित स्वरूप को मनमाने ढंग पर विकृत करना हम भारी अनाड़ीपन समझते हैं, कथन किसका है? तो यहाँ पर भी उत्तर हो जाएगा आपका डी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का यह कथन है। अयोध्या सिंह उपाध्याय ने भी हिंदी को एक नई राधा दी, आधुनिक युग की प्रबुद्ध नारी के रंग में रंगी, कथन किसका है? गणपति चंद्रगुप्त, श्याम सुंदर दास, विश्वनाथ त्रिपाठी, शिवदान सिंह चौहान। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, शिवदान सिंह चौहान, हिंदी साहित्य के 80 वर्ष में यह कथन आपको मिलेगा। तू है गगन विस्तीर्ण तो मैं एक तारा क्षुद्र हूं, काव्य पंक्ति किसकी है? आपका उत्तर हो जाएगा सी, गया प्रसाद शुक्ल सनेही की यह पंक्ति है।
प्रतिक्षण नूतन वेश बनाकर रंग विरंग निराला, रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वारिद माला। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? निराला, दिनकर, राम नरेश त्रिपाठी, अज्ञेय। तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, राम नरेश त्रिपाठी की यह पंक्ति है। राम नरेश त्रिपाठी की यह पंक्ति है। महाकाव्यात्मक रचना हल्दी घाटी में कुल कितने सर्ग हैं? पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस। तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, सर्गों की संख्या सत्रह है। मैंने मैं शैली अपनाई, देखा एक दुखी निज भाई, दुख की छाया पड़ी हृदय में झट उमड़ वेदना आई। उपरोक्त पंक्ति किसकी है? निराला, अज्ञेय, दिनकर, मुक्तिबोध। तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, निराला की यह पंक्ति है कि मैंने मैं शैली अपनाई, देखा ए, देखा एक दुखी निज भाई, दुख की छाया पड़ी हृदय में झट उमड़ वेदना आई। चेतना लहर न उठेगी जी, चेतना लहर न उठेगी जीवन समुद्र थिर होगा, संध्या हो सर्ग प्रलय ही की विच्छेद मिलन फिर होगा। उपरोक्त काव्य पंक्ति किसकी है? तो आँसू रचना आपने सुना होगा, आँसू रचना किसका है? जयशंकर प्रसाद का। तो आँसू रचना की यह पंक्ति है कि चेतना लहर न उठेगी जीवन समुद्र थिर होगा, संध्या हो सर्ग प्रलय की विच्छेद मिलन फिर होगा। जयशंकर प्रसाद की रचना जो आँसू है उसी की यह पंक्ति है। प्रश्न आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। शांतप्रिय द्विवेदी की आलोचनात्मक रचनाओं में किसका प्रकाशन बाद में हुआ? हमारे साहित्य निर्माता, कवि और काव्य साहित्य की संचारिणी। किस, किसका प्रकाशन बाद में हुआ है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, संचारिणी का प्रकाशन बाद में हुआ है। हमारे साहित्य निर्माता का प्रकाशन 1934 में हुआ है, 1934 में, कवि और काव्य का 1936 में, साहित्यिकी का 1938 में और उसके बाद में उन्नीस सौ उनचालीस में संचारिणी का हुआ है। सूर ने भ्रमर गीत में गृहस्थों के मनोवैज्ञानिक घात प्रतिघात दिखा दिखलाकर उनकी सौंदर्य लालसा को ऊधो के तर्कवाद पर विजयी बना दिया था। कथन किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, शांत प्रिय द्विवेदी। शांत प्रिय द्विवेदी ने अपनी किस रचना में यह कहा है कि सूर ने भ्रमर गीत में गृहस्थों के मनोवैज्ञानिक घात प्रतिघात दिखलाकर उनकी सौंदर्य लालसा को उधो के तर्कवाद पर विजयी बना दिया। यह शांत प्रिय द्विवेदी ने अपनी रचना संचारिणी में कहा है। संचारिणी में।
इसीलिए ऐसे ही नहीं हमारे यहाँ कहा जाता है कि सौ प्रतिशत गारंटी होती है कि आपको परीक्षा में इतने प्रश्न मिलेंगे कि आप क्वालिफाई कर लेंगे, चाहे आप JRF के लिए लगे हुए हों, चाहे आप असिस्टेंट प्रोफेसर यूजीसी नेट higher के, हायर के लिए लगे हों या टीजीटी पीजीटी के लिए लगे हों, क्योंकि जितनी साहित्य की रचनाएं हैं, जहां जहां से प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं, उन सबको पढ़ा दिया जाता है। चाहे वो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास हो, चाहे हिंदी साहित्य का इतिहास हो, चाहे हिंदी साहित्य, चाहे हिंदी साहित्य के अस्सी वर्ष हो, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास हो, कोई भी रचना ऐसी नहीं जो ना पढ़ाई जाती हो। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हजारी प्रसाद द्विवेदी का, आस्था और सौंदर्य रामविलास शर्मा का, नया साहित्य नए प्रश्न नंदुलारे वाजपेयी का, हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी नंदुलारे वाजपेयी का, ये सारी रचनाएं आप लोगों को पढ़ा दी जाती हैं अलग से। इसीलिए मैं कहता हूं कि अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है आप लोगों को, लेकिन परीक्षा में तो आपको बैठना है, याद तो आपको करना है। लेकिन मेरी जितनी जिम्मेदारी होती है, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कह रहा हूं कि इतनी चीज़ें कराई जाती हैं कि आपको अलग से कुछ भी कभी भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर प्रतिदिन हमारे साथ चलते रहे, प्रतिदिन का काम प्रतिदिन करते रहे, सौ प्रतिशत गारंटी होगी कि आप क्वालिफाई करेंगे और प्रश्न आपको यहीं से मिलेगा। छायावाद ने सत्यम शिवम की अवहेलना नहीं की है, बल्कि उन्हें सुंदरम में ही रसमय कर दिया है। मानसिक सुधा को पार्थिव प्याले में ही ग्रहण किया है, कथन किसका है? तो यहां पर भी उत्तर हो जाएगा आपका डी, शांतप्रिय द्विवेदी का कथन है। इसे भी उन्होंने संचारिणी में ही कहा है। संचारिणी में ही शांतप्रिय द्विवेदी का यह कथन है। अब जब आप संचारिणी पढ़ेंगे तभी तो यह कथन मिलेगा, केवल साहित्य का इतिहास पढ़ लेने से नहीं मिल पाएगा। शांतप्रिय द्विवेदी ने किसे अपनी आलोचनात्मक रचना संचारणी में ब्रज भाषा का अंतिम प्रतिनिधि माना है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, रत्नाकर को माना है। अच्छा कलाकार अपने युग का मुख और मस्तिष्क होता है, कथन किसका है? डॉक्टर नगेंद्र, गुलाब राय, शांतप्रिय द्विवेदी, रामविलास शर्मा। तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, गुलाब राय का यह कथन है कि अच्छा कलाकार अपने युग का मुख और मस्तिष्क होता है। दूसरा सौंदर्य क्यों आलोचनात्मक रचना किसकी है? आपका उत्तर हो जाएगा बी, परमानंद श्रीवास्तव का है दूसरा सौंदर्य क्यों। अज्ञेय वागार्थ का वैभव रचना किसकी है?
आपका उत्तर हो जाएगा ए, रमेश चंद्र शाह की रचना है। अज्ञेय वागार्थ का वैभव। निम्न पत्रों और उनके संपादकों का बेमेल जोड़ा कौन सा है? पुस्तक संस्कृति बलदेव शर्मा, पाखी अपूर्व जोशी, वाक सुधीश पचौरी, नया ज्ञानोदय राकेश श्रीमान। तो आपका उत्तर हो जाएगा डी। ये बेमेल है। अब कम से कम यहाँ पर तीन तो आपके पास सही हो गए कि पुस्तक पुस्तक संस्कृति पत्रिका बलदेव शर्मा की है, पाखी पत्रिका अपूर्व जोशी की है, वाक पत्रिका सुधीश पचौरी की है, लेकिन जो नया ज्ञानोदय है ये रविंद्र कालिया का है। कहीं पर लिख लीजिए, नया ज्ञानोदय रविंद्र कालिया, लिख लीजिए, नया ज्ञानोदय रविंद्र कालिया, लिख लिया आपने, रविंद्र कालिया। और राकेश श्रीमान का अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, इनका है पुस्तक वार्ता। राकेश श्रीमान का अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं पुस्तक वार्ता पत्रिका, पुस्तक वार्ता पत्रिका। तो इस तरीके से एक प्रश्न में आपने देखा कि पांच तथ्य आपके तैयार हो गए। नया ज्ञानोदय पत्रिका रविंद्र कालिया का, पुस्तक वार्ता पत्रिका राकेश श्रीमान का, पुस्तक संस्कृति पत्रिका बलदेव शर्मा का, पाखी पत्रिका अपूर्व जोशी का, वाक पत्रिका सुधीश पचौरी का। निम्न पत्र और उनके संपादक का बेमेल जोड़ा कौन सा है? वागार्थ पत्रिका प्रभाकर श्रोत्रिय, दस्तावेज विश्वनाथ प्रसाद तिवारी, कथादेश हरिनारायण, बहुवचन शैलेश सागर, शैलेंद्र सागर। तो यहाँ पर भी बेमेल जोड़ा आपका डी होगा, क्योंकि बहुवचन पत्रिका अशोक वाजपेयी का है। कहीं पर लिख लीजिए, अशोक वाजपेयी का है, शैलेंद्र सागर का है कथाक्रम, शैलेंद्र सागर का लिख लीजिए कथाक्रम। बहुवचन अशोक वाजपेयी का है, बहुवचन लिख लीजिए अशोक वाजपेयी की पत्रिका बहुवचन, कथाक्रम पत्रिका शैलेंद्र सागर, कथाक्रम पत्रिका शैलेंद्र सागर। तो दो तो आपको यहाँ पता हो गए, बाकी तीन सुमेलित हैं। वागार्थ पत्रिका प्रभाकर श्रोत्रिय का है, दस्तावेज विश्वनाथ तिवारी का है, कथादेश हरिनारायण का है। तो पांच तथ्य यहाँ पर भी आपके तैयार हो गए। जहर पीर उपनाम से किससे जाना जाता है? जहर पीर, आपका उत्तर हो जाएगा बी, गोरखनाथ को जहर पीर के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हजारी प्रसाद द्विवेदी का पढ़ेंगे तो वहां पर आपको ये मिल जाएगा। या नाथ संप्रदाय जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी का, वहां पढ़ेंगे, वहां पर भी आपको ये मिल जाएगा।
मतिराम के आश्रयदाता कौन थे? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, मतिराम किसके आश्रय में थे? तो महाराज भाव सिंह के थे। निम्न में से वास्तविक नाम और उपनाम का बेमेल जोड़ा कौन सा है? हिंदी का शरद जैनेन्द्र को कहा जाता है, बिल्कुल सही है। कलयुग का कन्हैया भारतेंदु को कहा जाता है, बिल्कुल सही है। सहजता का कवि भवानी प्रसाद को कहा जाता है, सही है। आनंद तीर्थ शंकराचार्य को नहीं कहा जाता है, आनंद तीर्थ मध्वाचार्य को कहा जाता है, कहीं पर लिख लें। मध्वाचार्य को आनंद तीर्थ भी कहा जाता है। तो बेमेल जोड़ा आपका डी होगा। तीन आपके पास सुमेलित पहले से पता थे, चौथा उत्तर आपको यहाँ भी पता हो गया कि आनंद तीर्थ मध्वाचार्य को कहा जाता है। तो चार तथ्य आपके तैयार हो गए। निजता की सुरक्षा का प्रतिनिधि कवि किसे कहा जाता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, अज्ञेय को कहा जाता है। कल्पना का लाडला कवि किसे कहा जाता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत को कल्पना का लाडला कवि कहा जाता है। गीत काव्य शब्द का प्रथम प्रयोग किस रचना में और किसने किया है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, कुसुममाला लोचन प्रसाद पांडे ने। गीति काव्य शब्द का प्रथम प्रयोग कुसुममाला रचना में मिलेगी और यह रचना लोचन प्रसाद पांडे की है। अगला प्रश्न देखें, कौन सी पंक्ति महादेवी वर्मा की नहीं है? तोड़ तोड़ तो यह क्षितिज, मैं भी देख लूं उस ओर क्या है। पंथ रहने दो अपरिचित, प्राण रहने दो अकेला। मैंने आहुति बनकर देखा यह प्रेम यज्ञ की ज्वाला है। तुमको पीड़ा में ढूंढा, तुमको ढूंढूँगी पीड़ा। तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सी, मैंने आहुति बनकर देखा। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, अज्ञेय की पंक्ति है। जयशंकर प्रसाद के काव्य में मानवीय भूमि, निराला के काव्य में बुद्धि तत्व और पंत के काव्य में कल्पना की प्रधानता है। किसने कहा है? नामवर सिंह, डॉक्टर नगेंद्र, रामविलास शर्मा, अज्ञेय। तो आपका उत्तर हो जाएगा बी, डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है कि प्रसाद के काव्य में मानवीय भूमि, निराला के काव्य में बुद्धि तत्व और पंत के काव्य में कल्पना की प्रधानता है। निंदा का उद्गम ही हीनता और कमजोरी से होता है, कथन किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा डी, हरिशंकर परसाई का यह कथन है कि निंदा का उद्गम ही हीनता और कमजोरी से होता है। कबीर में जैसे सामाजिक विद्रोह का तीखापन और प्रणयानुभूति की कोमलता एक साथ मिलती है, कुछ वैसा ही रचाव मुक्तिबोध में है। कथन किसका है? रामविलास शर्मा, नामवर सिंह, रामस्वरूप चतुर्वेदी, नंदुलारे वाजपेयी। तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ए, रामविलास शर्मा। उत्तर हो जाएगा आपका ए, रामविलास शर्मा। भाई रामविलास शर्मा का आस्था और सौंदर्य आपने पढ़ा ही होगा, अगर पढ़ा है तो वहां पर आपको यह प्रश्न, यह कथन मिल जाएगा आस्था और सौंदर्य में।
तो हमारे यहाँ जो नया नया बैच चल रहा है, उस नए बैच के लिए क्या फ़ीस होगी, क्या फ़ीस है, ये सारी चीज़, ये सारी जानकारी आप इस नंबर पर फ़ोन करके, व्हाट्सएप करके जान सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। और अगर एडमिशन लेना है आपको तो इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रख लीजिए कि कोई लापरवाही नहीं होनी चाहिए। समय आपको देना है, प्रतिदिन की कक्षा प्रतिदिन आपको करना है, प्रतिदिन की टेस्ट सीरीज आपको प्रतिदिन हल करनी होगी। मेहनत करना होगा, लग के मेहनत करना होगा अगर अपने लक्ष्य तक आपको पहुंचना है, और कोई लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस चीज़ का ध्यान रख के ही आप एडमिशन लें, क्योंकि हमको सफलता चाहिए। सफल जब आप होंगे तभी खुशी मिलती है। और ऐसे टाइम पास करने के लिए तो बहुत सारे लोग हैं और बहुत कम पैसों में करा रहे हैं। अगर किसी को दिखाना है या दिखावा करना है तो फिर आप दूसरी जगह पैसे लगाकर कम पैसे में दिखा सकते हैं कि मैं भी पढ़ रहा हूँ ऑनलाइन, देखो मैं भी तैयारी कर रहा हूँ यूजीसी नेट का, देखो। लेकिन अगर वास्तव में आपके अंदर जुनून है, जोश है और आप करना चाहते हैं, नहीं मुझे सफल होना है, तो आप जुड़िए। सौ प्रतिशत मेरी जिम्मेदारी होती है, मेरी गारंटी होती है कि हाँ आपको इतने प्रश्न मिलेंगे। भाई साहित्य तो सागर है, सौ प्रतिशत प्रश्न नहीं मिल सकता है, लेकिन हाँ इतने प्रश्न आपको मिलेंगे कि आप सफल हो जाएंगे। और यदि साहित्य की एक झलक जो वीडियो आप देख रहे हैं इसका पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ आपको फ्री में हमारे व्हाट्सएप पर मिल जाएगा। आप व्हाट्सएप पर साहित्य की एक झलक लिखकर मैसेज कर सकते हैं। संरचनावाद एक चक्रव्यूह है, इसमें फंसकर समीक्षा समीक्षा तो मरती ही है, अपने साथ साहित्यिक कृति को भी ले डूबती है। कथन किसका है? तो आपका उत्तर हो जाएगा सी, बच्चन सिंह का यह कथन कथन है। कविता के लिए शाब्दिक प्रतीक होना एक आधारभूत शर्त है, पर हर शाब्दिक प्रतीक कविता नहीं होती। कथन किसका है? आपका उत्तर हो जाएगा ए, रामस्वरूप चतुर्वेदी। रामस्वरूप चतुर्वेदी का है, ध्यान रखिएगा। पंत की जीवनी के लेखक कौन है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ए, शांति जोशी। उत्तर हो जाएगा ए, शांति जोशी। प्रश्न आपको कैसे लगे एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि कल साहित्य की एक झलक भाग बारह आप लोगों तक पहुंचाया जाए। अगर प्रश्न अच्छे लग रहे हैं, रेस्पॉन्स मिलेगा तो फिर कंटिन्यू करेंगे, अन्यथा इसको रोक दिया जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखें, तो कमेंट जरूर करें आप। हम लोग फिर मिलेंगे कल साहित्य की एक झलक बारह में, लेकिन आपके रिस्पॉन्स के बाद।